हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कि पेपर वन की तैयारी आपको कैसे करनी चाहिए, पेपर वन के लिए क्या एक बेस्ट Strategy हो सकती है, पेपर वन के लिए आपको कौन सी बुक फॉलो करनी चाहिए, क्या Strategy अपनानी चाहिए, नोट्स बनाने हैं या नहीं बनाने हैं, और कौन सी बुक लिस्ट आपको फॉलो करनी है। तो इन्हीं सभी टॉपिक्स पर आज की इस क्लास में हम बात करने वाले हैं बिल्कुल डिटेल में। अगर आप एक बिगनर हैं या फिर पहले से एग्जाम दे रहे हैं और आपके मन में ये सारे सवाल हैं कि पेपर वन के सिलेबस को कैसे कवर करना है, हम बुक कौन सी फॉलो करें, नोट्स बनाएं या ना बनाएं, तो इन सब के जवाब आज आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो आपको इस क्लास को पूरा देखना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं, क्योंकि ऐसी ही इंपॉर्टेंट क्लासेस आपकी आती रहेंगी और हम इस चैनल पर पेपर वन आपका पूरा का पूरा कवर करने वाले हैं। पेपर वन आपको पूरा पढ़ाया जाएगा यहाँ पर, इसीलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की क्लास। देखिए friends, paper one, paper one जो आपका NET JRF का एग्ज़ाम है, इसका जो सिलेबस होता है इसमें 10 यूनिट होती हैं। इसके सिलेबस को 10 यूनिट में बांटा गया है, ठीक है। तो वो 10 यूनिट कौन-कौन सी हैं आप देख सकते हैं, ठीक है। देखिए यूनिट वन है आपकी टीचिंग एप्टीट्यूड, ठीक है। यूनिट वन आपकी टीचिंग एप्टीट्यूड होती है। यूनिट टू है आपकी रिसर्च एप्टीट्यूड, ये आप देख सकते हैं यूनिट टू। और यूनिट थ्री है आपकी कॉम्प्रीहेंशन, ठीक है। यूनिट फोर है आपकी कम्युनिकेशन। यूनिट फाइव आप देख सकते हैं मैथमेटिकल रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड, ये यूनिट फाइव है आपकी। तो पांच यूनिट हमने देख ली, देखते हैं बाकी की यूनिट। यूनिट सिक्स में आपकी लॉजिकल रीजनिंग पूछी जाती है, ठीक है। और यूनिट सेवन जो है आपकी, यूनिट सेवन में डेटा इंटरप्रिटेशन से क्वेश्चंस आते हैं, यानी कि डीआई से क्वेश्चन आते हैं यहाँ पर, ठीक है, यूनिट सेवन में। यूनिट एट आपकी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, ठीक है। अभी ये सारी यूनिट को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, पहले एक ओवरव्यू लेना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। यूनिट नाइन जैसा कि आप देख सकते हैं, यूनिट नाइन आपकी पीपल डेवलपमेंट एंड Environment से संबंधित है, ठीक है, रिलेटेड है Environment से। और फाइनली यूनिट टेन जो है आपकी, ये आपकी हायर education सिस्टम से रिलेटेड है। तो ये है आपकी दस यूनिट। आपको इनको कैसे कवर करना है, इनके सिलेबस को कैसे समझना है, कौन सी बुक लिस्ट फॉलो करनी है, नोट्स कैसे बनाने हैं, तो इन्हीं सभी टॉपिक्स पर हम बात करेंगे। तो जैसा कि आपने देखा, हमारा जो पेपर वन है, पेपर वन में आपकी दस यूनिट होती हैं और दस यूनिट का सिलेबस क्या होता है तो इसको हमें जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अप्रोच पर। देखिए आपको पेपर वन की तैयारी कैसे करनी है। पेपर वन की तैयारी अगर आपको अच्छे से करनी है, सिंपली सबसे पहला काम आप सब क्या करेंगे, सिलेबस। पेपर वन का सिलेबस को आपको प्रिंट आउट करवा लेना है, ठीक है, अपने सामने उसको रख लीजिए। सिलेबस को बहुत अच्छे से पढ़े। सबसे पहले आप सिलेबस को अच्छे से पढ़े। इसकी जो दस यूनिट हैं डिटेल में जो ये सिलेबस मैं आपको दिखा रही हूँ, या तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं या फिर आप लिख भी सकते हैं या इसका प्रिंट आउट निकलवा ले, ठीक है। तो ये जो यूनिट है दस की दस, इनको आपको बहुत अच्छे से सिलेबस को पढ़ना है। टीचिंग एप्टीट्यूड, रिसर्च एप्टीट्यूड, सारा सिलेबस। इसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सिलेबस को अच्छे से पढ़ने के बाद हर यूनिट पर यूनिट वाइज यूनिट वाइज आप टॉपिक देखिए, ठीक है। यूनिट वाइज जैसे कि सबसे पहले यूनिट आपकी टीचिंग एप्टीट्यूड है, ठीक है। तो टीचिंग एप्टीट्यूड के अंदर देखिए कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो यहाँ पर दिए हुए हैं टीचिंग एप्टीट्यूड के अंदर, ठीक है। तो आपने टॉपिक्स देखे, जैसे सबसे पहला टॉपिक है कि teaching concept, objectives, levels of teaching, ठीक है। तो आपने यहाँ टॉपिक देखे टीचिंग एप्टीट्यूड के अंदर। टॉपिक देखने के बाद आपको क्या करना है, एक एक या दो पेज पर, मैक्सिमम दो, ठीक है, हर एक टॉपिक का आपको अपना नोट्स बनाना है, शॉर्ट नोट्स बनाना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, कहीं से भी आप हमारे इस चैनल से आ, हर यूनिट के लिए, हर टॉपिक के लिए आपको एक क्लास मिल जाएंगी। तो हर टॉपिक पर हमारे ही इस चैनल से आप चीज़ों को कवर कर सकते हैं और अपना नोट्स भी बना सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर बिल्कुल टू द पॉइंट आपको चीज़ें बताते हैं और टॉपिक वाइज बताते हैं। छोटी-छोटी क्लासेस में हम यहाँ पर आपको कवर कराते हैं, इसीलिए आप हमारे इस चैनल से ये चीज़ें कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, एक या दो पेज में आपको हर टॉपिक का एक शॉर्ट नोट्स बना लेना है, ठीक है, एक या दो पेज पर। जैसे कि ये आपके सामने टॉपिक है टीचिंग एप्टीट्यूड का, लेवल्स ऑफ टीचिंग, ठीक है। तो लेवल्स ऑफ टीचिंग में दिया गया है कि तीन लेवल होते हैं टीचिंग के, मेमोरी लेवल होता है, अंडरस्टैंडिंग लेवल होता है और रिफ्लेक्टिव लेवल होता है, ठीक है। तो आपने टॉपिक उठाया, यहाँ पर टॉपिक का नाम लिखा अपने नोट्स में सबसे ऊपर, उसके बाद उसके बारे में जितनी भी डिटेल है एक या दो पेज में आपको शॉर्ट शॉर्ट लिख लेनी है। ऐसा ही आपको फ्रेंड्स 10 की 10 यूनिट के लिए करना है। ये सबसे सटीक तरीका है जो मैं आपको बता रही हूँ, एक बेस्ट Strategy है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, 10 की 10 यूनिट के लिए ऐसे ही टॉपिक वाइज आपको अपना नोट्स प्रिपेयर कर लेना है और सब सब टॉपिक्स के लिए आपको ये करना है, कोई सी भी यूनिट आपको नहीं छोड़नी है, ठीक है। और आप ये कर सकते हैं, मेरा विश्वास कीजिए आप ये बिल्कुल कर लेंगे। अगर आप मेहनत करते हैं तो ये बिल्कुल आसानी से हो जाएगा और इसमें हम आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं। तो आपने इतना किया, सबसे पहले आपने सिलेबस देखा अच्छे से, सिलेबस देखने के बाद आपने हर टॉपिक को अच्छे से पढ़ा, समझा और उस पर एक या दो पेज का अपना नोट्स बना लिया। नोट्स बनाने के बाद आपको क्या करना है, आ, आपको PYQ की एक बुक खरीदनी है जहां पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। ये बुक कौन सी होंगी मैं ये आपको बता दूंगी, ठीक है। मैं आपको अभी नाम भी बताने वाली हूँ बुक्स का। तो आप प्रीवियस ईयर की क्या करेंगे, एक बुक खरीदेंगे पेपर वन के लिए, ठीक है। और बेस्ट बुक जो है ना, मैं बुक आपको बता ही देती हूँ। देखिए पेपर वन के लिए जो आपको बेस्ट बुक है जहाँ से आप आसानी से समझ सकते हैं, एक बुक आती है यूथ कंपटीशन की, ठीक है। इस नाम को आप या, याद रखेंगे, यूथ कंपटीशन पब्लिकेशन की एक बुक आती है। तो आप पेपर वन के PYQ के लिए इस बुक को खरीद सकते हैं। तो आपको क्या करना है, तीसरा काम कि जितना भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आया है पेपर वन का, आपको उनका सबको सॉल्व करना है। ना सिर्फ सॉल्व करना है फ्रेंड्स, ना सिर्फ सॉल्व करना है बल्कि आपको ये चीज़ आइडेंटिफाई करना होगा, अभी से ही आपको लग जाना है। क्या आइडेंटिफाई करना है कि जो चीज़ें आपको आ रही हैं उसमें, ठीक है, आप उसको पढ़े, समझे, छोड़ दे, लेकिन आपको देखना है कि जो चीज़ें आपको टफ लग रही हैं या आपसे नहीं हो रही हैं आप उसको हाईलाइट कर लें, ठीक है। आप उसको क्या करें, आप उसको हाईलाइट कर लें इस तरीके से, जहाँ जहाँ आपको समझ नहीं आता आप उसका भी एक अपना शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं जो चीज़ें आपको समझ नहीं आ रही हैं, ठीक है, या फिर टफ लग रही हैं, ताकि आप जिस दिन आपका एग्ज़ाम हो या एग्ज़ाम से पहले आप उस चीज़ को पाँच से छः बार रिवाइज़ कर पाएँ, ठीक है, मैक्सिमम टाइम उस चीज़ को रिवाइज़ कर पाएँ और आपकी तैयारी बहुत पक्का हो सके। तो ये चीज़ें आपको करनी है पेपर वन की, आपको कुछ इस तरीके से अप्रोच को रखना होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सिलेबस दिखा देती हूँ, सिलेबस बता देती हूँ। तो ये यहाँ पर हम बिल्कुल डिटेल सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं पेपर वन के लिए, ठीक है। तो अप्रोच आपको समझ में आ गई होगी कि आपको किस तरीके से पेपर वन की तैयारी करनी है, इतना काम आपको करना पड़ेगा। देखिए यूनिट वन है आपकी, तो हम सिलेबस डिस्कस करते हैं सबसे पहले पेपर वन का, ठीक है। मैं डिटेल में आपको सिलेबस बताती हूँ। तो सबसे पहले है आपके पास यूनिट वन। यूनिट वन आपकी टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड है, तो देख सकते हैं आप इसका सिलेबस। आ, सबसे पहले टीचिंग कॉन्सेप्ट, ऑब्जेक्टिव्स, टीचिंग के ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, ठीक है, तो इस पर आपको एक नोट्स बना लेना है। लेवल्स ऑफ टीचिंग के बारे में आपको एक नोट्स बनाना होगा। देखिए तीन प्रकार के लेवल होते हैं टीचिंग के, ठीक है। मेमोरी लेवल होता है, अंडरस्टैंडिंग लेवल होता है और रिफ्लेक्टिव लेवल की टीचिंग होती है। रिफ्लेक्टिव लेवल जो होता है टीचिंग का वो सबसे हाईएस्ट लेवल होता है। तो जब जैसे ही मैं आपकी इन सब टॉपिक्स पर क्लास लूँगी तो आपको ये टॉपिक्स बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। इसीलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और क्लास को पूरा देखना, ठीक है। आप हमारी बाकी की क्लासेस भी देख सकते हैं। तो देखिए ये टीचिंग एप्टीट्यूड्स के टॉपिक्स हैं, जैसे कि लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है, factors affecting teaching related to, ऐसे कौन से फैक्टर होते हैं जो टीचिंग को इफेक्ट करते हैं, ठीक है। मेथड्स ऑफ टीचिंग क्या होता है, जिसमें दो प्रकार के मेथड्स आपके आ जाते हैं, एक टीचर सेंटर्ड मेथड होता है और दूसरा लर्नर सेंटर्ड मेथड होता है। तो आपको इन सब टॉपिक्स पर अपने आ, एक या दो पेज के नोट्स बना तैयार बनाकर तैयार कर लेने हैं, जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे, ठीक है। तो आप इस चीज़ को ना पॉज कर कर भी ये पूरा सिलेबस को अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा वरना लंबा वीडियो हो जाएगा अगर मैं इस चीज़ को डिटेल में डिस्कस करती हूँ, ठीक है। देखिए तो पहला टॉपिक आप देख सकते हैं टीचिंग एप्टीट्यूड, ये चीज़ भी आपकी टीचिंग में ही आएंगी। टीचिंग सपोर्ट सिस्टम क्या होता है, इवैल्यूएशन सिस्टम, यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी आते हैं। दूसरी यूनिट है आपकी रिसर्च एप्टीट्यूड से, तो रिसर्च एप्टीट्यूड्स में आपकी देखिए research meaning, types, characteristics, positivism और पोस्ट पॉजिटिविज्म क्या होता है, ठीक है। अप्रोच क्या होती है रिसर्च में, मेथड्स ऑफ रिसर्च क्या होते हैं, आपकी कई प्रकार की रिसर्च होती हैं यहाँ पर, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च होती है, descriptive research, historical research, qualitative and quantitative research क्या होती है। तो ये सारी क्लासेस मैं आपके लिए लेकर आऊँगी, आप इस चैनल से ज़रूर जुड़ जाना, ठीक है। स्टेप्स ऑफ रिसर्च कौन-कौन से होते हैं, ये सारे टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये आपका सिलेबस है, अगर आपको इसको बिल्कुल पूरा पढ़ना है तो प्लीज़ वीडियो को पॉज करके आप इसको पढ़ लेना, ठीक है। यूनिट थ्री आपकी कॉम्प्रिहेंशन से है। कॉम्प्रिहेंशन क्या होती है फ्रेंड्स?
कॉम्प्रिहेंशन में मेनली आपको एक पैसेज दिया जाता है, ठीक है, उस पैसेज में से आपको कुछ क्वेश्चंस को करना होता है, तो ये कॉम्प्रिहेंशन होती है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। यहाँ से आप जो पाँच के पाँच नंबर्स हैं, मार्क्स होते हैं, वो बिल्कुल सही से आप कर सकते हैं, ठीक है। यूनिट फोर है आपकी कम्युनिकेशन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कम्युनिकेशन में कौन सारे टॉपिक्स आते हैं, देखिए बैरियर्स टू इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या होते हैं, कम्युनिकेशन का मीनिंग क्या होता है, टाइप्स कितने होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, ठीक है, इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या होता है, वर्बल नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में क्या अंतर होता है, तो ये सारे टॉपिक्स आपको कम्युनिकेशन के अंदर करने होंगे। यूनिट फोर है आपकी मैथमेटिक्स, तो यूनिट यूनिट फोर आपकी मैथ से रिलेटेड है। यहाँ पर आपका मैथ आएगा तो नंबर सीरीज हो गया जैसे कि आपका, ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस का टॉपिक हो गया, या आप देख सकते हैं फ्रैक्शन, टाइम एंड डिस्टेंस का टॉपिक हो गया, परसेंटेज हो गया, ठीक है, इंटरेस्ट हो गया। देखिए फ्रेंड्स, फिर यूनिट सिक्स है आपकी लॉजिकल रीजनिंग से रिलेटेड। तो लॉजिकल रीजनिंग में आपके ये सब क्वेश्चन, काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं लॉजिकल रीजनिंग में, तो इन चीज़ों को आप देख सकते हैं, जैसे कि understanding the structures of argument, argument तर्क से रिलेटेड अलग क्वेश्चंस आपके होते हैं, मूड एंड फिगर से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है फालिसीज, तो फालिसीज से इसे बोलते हैं तर्क दोष, तर्क दोष, ठीक है। तो इससे रिलेटेड आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं, इवेल्युएटिंग, इससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन आते हैं, वेन डायग्राम, ठीक है। तो ये लॉजिकल रीजनिंग में कुछ चीज़ें हैं आपकी, यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है आपका प्रमाणाज। तो प्रमाणाज में काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, लाइक प्रत्यक्ष प्रमाणा, ठीक है, अनुमाना। प्रमाणाज क्या होता है, जो ज्ञान हम अपनी इंद्रियों के द्वारा प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इन सभी टॉपिक्स को, ठीक है। तो देखिए यूनिट सिक्स आपकी लॉजिकल रीजनिंग से रिलेटेड है। यूनिट सेवन फिर आपकी डीआई से रिलेटेड होती है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर डीआई आप कर लेते हैं तो फाइव जो यहाँ के क्वेश्चंस होते हैं उसको आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो यूनिट सेवन आपकी डेटा इंटरप्रिटेशन यानी कि डीआई से रिलेटेड है। फाइनली यूनिट नाइन जो है फ्रेंड्स वो आपकी इन्फॉर सॉरी यूनिट एट है ना, हाँ, यूनिट एट आपकी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, ठीक है। देखिए यूनिट एट आपकी इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, तो इसमें भी काफ़ी सारी चीज़ों को हमें देखना होता है, तो इसके भी टॉपिक्स को हम टॉपिक वाइज डिस्कस करेंगे। फाइनली यूनिट नाइन आपकी Environment से रिलेटेड है, पीपल डेवलपमेंट एंड Environment, ठीक है। तो इसके अंदर आपको देखना होता है मिलेनियम डेवलपमेंट गोल जो है हमारे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन अक्सर आपके आते हैं। एनवायरमेंटल इशूज़ क्या हैं, इसको हमें एड्रेस करना होगा, देखना होगा, ठीक है। पोल्यूशन के बारे में हमें अच्छे से अपना टॉपिक को तैयार करना होगा, तो ये सारे टॉपिक्स आपको कवर करने होंगे अच्छे से, ठीक है। तो यूनिट नाइन आपकी फाइनली Environment से रिलेटेड है और यूनिट टेन जो है आपकी ये हायर education सिस्टम से रिलेटेड है। तो यहाँ पर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके, जैसे कि आप देख सकते हैं Institutions of higher learning and education in ancient India, जितने भी हमारे एंशिएंट इंडिया में इंस्टीट्यूशंस थे हायर education के, ठीक है, तो वो हमें अपना प्रिपेयर करना होता है। Evolution of higher learning and research in post independence India, post independence India में हायर लर्निंग का इवोल्यूशन कैसे हुआ, विकास कैसे हुआ, professional, technical, skill based education. तो फ्रेंड्स ये सब जो है आपका पेपर वन का 10 की 10 यूनिट का डिटेल में सिलेबस है, आपको इसको प्रिपेयर करना होगा बहुत अच्छे से, ठीक है। तो आप जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं ये आपका डिटेल सिलेबस है, ठीक है। तो अगर आपको इसको नोट करना है, प्रिंट आउट कराना है तो आप इसको करा लीजिए ज़रूर, ठीक है। सिलेबस आपके सामने होना चाहिए, मेन बात ये है। तो आपको इस पूरी 10 की 10 यूनिट को अच्छे से तैयार करना होगा पेपर वन के लिए, तभी आप पेपर वन में कॉन्फिडेंट फील करेंगे, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, नोट्स ज़रूर बनाएं, शॉर्ट नोट्स हर टॉपिक का, ठीक है, टॉपिक वाइज नोट्स बनाना है। और इसके लिए अगर आप कोई बुक पढ़ना चाहते हैं तो के वी एस मदान की एक बुक आती है रेड कलर की, ठीक है, के वी एस मदान, तो के वी एस मदान की बुक को आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन सिर्फ बुक पढ़ने से, रीडिंग से आपको उतना, अगर आप न्यू हैं, बिगनर हैं, तो उतना आई थिंक समझ में नहीं आता, ठीक है। रीडिंग करने से आपको अंडरस्टैंडिंग क्लियर करने के लिए गाइडेंस की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो हम यहाँ पर अपने इस चैनल पर आपको पेपर वन के लिए क्लास प्रोवाइड कराएंगे, आप तो आपको टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे। तीन चार क्लासेस मैं टीचिंग एप्टीट्यूड पर ले भी चुकी हूँ, तो आप उनको देख सकते हैं और इस चैनल से जुड़ सकते हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपनी पेपर वन की तैयारी को मजबूत कर लें, ठीक है। तो फिर फ्रेंड्स फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी इंपॉर्टेंट क्लास के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए thank you so much friends, thank you.